अब ऐसे कोस्चन को जल्दी बनाना हो तो दिल में दर्द नहीं हो इसका ध्यान रखिएगा तो कि अभी अभी मेरे एक फ्रेंड को दिल में दर्द हुआ है ना डॉक्टर के पास गया था डॉक्टर ने कहा है देखो हुआ कुछ नहीं है बस एक गल्फिंट की कमी है खोज ल और अट यहां पर आठ दिया रख़ निकालना है यहां पर एक्स-1 बैस वीडे सकता है तो आखिर में लोजी क्या होता है उसको समझे कैसे निकालेंगे देखिए पाले लोजीक को समझते हैं माली यहीं आपका क्योश्चन है तो हम क्या करते हैं दुनों तरप स्कॉार करते है तो एक्स-पलस वर्न बाइब्य स्का फल्सक्वाइर क्रिक भी बताएंगे बहुत जल्दी पढ़े इसका लोजिक समझ यह हो जाएगा नाइन तोड़े इसको एक्सक्वाइब a square plus two a a ho gaya ya b ho gaya b plus one by X ka square is equal to nine यह cut gaya तो होगे आपका X square by one plus X square equal to 9-2 equal to 7 तो मतलब इसका मान मिल गया क्या इसका मान मिल गया यहाँ पर seven फिर इसका मान निकालना है इसका मान निकालना है अगर हम फिर इसके स्क्वार करेंगे तो चार मिलेगा अगर यहां पेक्स स्क्वार दिया है ठीक है ना इसके स्क्वार करेंगे तो क्या मिलेगा एक्स के पाउर फोर मिलेगा अगर इसके स्क्वार करेंगे तो क्या मिलेगा तो एक बात आपको समझ में आ गया कि हम स्क्वाइर वाला रूल अपलाई करके ऐसे सब का मान निकाल सकते हैं लेकिन ज़रा सोचिए समय लगजरा इसमें समय को तो ही बचाना है देखिए कैसे बनेगा देखिए यहां पे तो ऐसा तरीका अपलाई करना है जिससे क्या हो X is equal to 3 है राइट पहला question जो आपका है X square पलस X के power 1 by X square दिया है ठीक है न कैसे निकालेंगे हम तो करना क्या है 3 के square किजिए 2 माइनस कीजिए कितना आ गया से बेना गया अब निकालना है X के power 4 वाले का मान तो X के power 4 पलस 1 by X के power 4 ठीक है न इसका क्या हो जाएगा तो फिर द 49 माइनस 2 कितना होगा तो 47 हो जाएगा और फिर आगया 8 की बारी तो तीसरा देखिए X के power 8 पलस 1 by X के power 8 फिर इसका स्क्वाइर करके दो गटालेंगे तो 47 का स्क्वाइर माइनस 2 अच्छा 47 का स्क्वाइर फस सकते ना बहुत सर बच्चे पहुंग जाते हैं 47 के स्क्वाइ हो स्क्वाइर में नहीं फसना नहीं है यहां देखिए 47 का स्कर से करते हैं साथ का स्क्वाइर 49 चार के स्कॉाइर 16 साच अठाए दोना चपार एक छोड़ दिज nuclear नहीं पर हमें रिक सिकाय कि हुए है संग के जगा स्कौाइर ट्रीक यार के शिंग आ जाएगा 9 ये हो गया कितना 6-10 के 0 6 पच्चेगार 1-12 के 2 1 और 1 कितना होगा 2 22-09 क्या गया 22-09 आ गया उसमें से 2 घटाएंगे तो कितना हैगा 22-07 तो ऐसे आप बना सकते हैं न इन तीनों question गैंसर आपने बता दिया अब सवाल आता है कि sir अगर क्या हो यहाँ पे negative रहे तब क्या होगा तब कैसे apply करेंगे बस करना कुछ नहीं है बस एक बार ही काम अपलाई करना है एक बार ही तो दो उसमें apply करना है चलिए इसको सिख लेते हैं हम लो एक बार ही दू को add करने का यह काम करेंगे बाकि फीर क्या होगा सिस्टम बदल जाए गा यहां देखे ज्यादेहान से यहांद आखिए जैसे x-1 by x बराबर दिया है क्या दिया है दू दिया है तो x square plus one by x square निकाले करना कुछ नहीं है सर देखें यहां पर बस first time ही इसके square कर दिजिए इसमें धो जोड़ दीजिए माइन सहीत तो पर लस कर देंगे फॉस्ट टैम बस क्यतना हो गया च्यार पर लस दो कितना होगा चो फोड़ फिर निकालना कितना यगा बताइए इसके पॉहर करते हैं सब में तो क्या होगा देखिए अब यहां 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 तब अगया और पलस में कर सिखाया है कि सबसे पले जो यहां दिया गया है उसके स्क्वार किजिए चो का स्क्वाइर और प्लस है तो मैंस रखेंगे माइनस है रहे गए यहां पे तो पलस कर देंगे पलस है तो मैंस करेंगे तो क्या होगा दो गटा लिजिए कितना गया 34 का किजिए 34 अगर मान लिजिए आप से कह जाए एक्सका पाउर एट पलस एक्सका पाउर फोर एक्सका पाउर एट यहां दिया है मानिस का 34 तो क्या होगा फिर 34 का स्क्वाइर कर देंगे और दो घटा लेंगे तो चार चुका क्या होगा सोला जीरो नौ उसके बाद तो मेरे कहने का आर्थ है कि पूरे वीडियो को देखियेगा समझेगा तब जाकर सराची समझ में आएगा समाज में आये न अगर अच्छा लगा है न दोस्तों में सेर कर दिजिए बढ़िया और लगा है लाइक कर दिजिए और हाँ पहली बढ़ा है तेंक यू